चलो दोस्तों, शुरू करते हैं Magarmuch (Doga). यह Doga की जो तंदूर कांड की कॉमिक्स पढ़ी थी उसके आगे की कहानी है दोस्तों। अगर वो तंदूर कांड नहीं पढ़ी हो तो पहले वो पढ़ ले। जो समस्याओं का हल नहीं करता उन्हें जड़ से उखाड़ फेंकता अपराधियों का काल Doga. तंदूर कांड के हत्यारे गजेंद्र को मारकर जब बाहर भागा तो पुलिस इंस्पेक्टर चीता भी उसके पीछे दौड़ा। Doga ने बच निकलकर भागने के लिए गटर का ढक्कन उठाया तो उसने पाया कि गटर का मुंह तो पहले चीता ने लोहे की मजबूत जाली से बंद कर रखा है। अब वह घिर गया था क्योंकि उसके पास उस लोहे की जाली को तोड़ने का समय भी नहीं था। यहाँ तक आपने पढ़ा पूर्व चित्रकथा तंदूर में, अब आगे पढ़े। क्यों Doga, आज मैंने तुम्हें घेर ही लिया ना? वह मैं तुम्हारा इंस्पेक्टर चीता। Doga जीते जी पुलिस के हाथों नहीं लगेगा। वो खुदा जिसने मेरे हाथ की लकीरों पर Doga बना लिख दिया है वही करेगा इंस्पेक्टर चीता, वही करेगा कुछ। मगर अब तुम क्या करोगे? मैं खुद यूं भी यूं भी कुछ नहीं करता इंस्पेक्टर चीता, मुझसे जो करवाता है मेरा खुदा करवाता है। वो खुदा जिसने मेरे हाथ की लकीरों पर Doga बनना लिख दिया है वही करेगा इंस्पेक्टर चीता, वही करेगा कुछ। तभी वुम तड़ाक, हतप्रभ रह गया इंस्पेक्टर चीता। धड़ाम धड़ाम की जबरदस्त आवाजें हुई। वुम गुड बाय इंस्पेक्टर चीता, बचो सिलेंडर फटकर आ रहे हैं। जबरदस्त अफरा तफरी मची हुई थी। यस, यह यह सब हुआ कैसे? अब Doga सचमुच मेरे हाथों नहीं आएगा। सरे अरे सर आप खतरनाक अपराधी टाइगर लाक अरे सर आप खतरनाक अपराधी टाइगर लाक से अदालत ले जाते समय भागकर उस बिल्डिंग में घुस गया। उसी ने सिपाही से छीनी स्टेनगन से गोलियां चलाई, जिनसे उस ट्रक में लदे सिलेंडरों में न जाने कैसे विस्फोट हो गया। और फिर अब Doga सचमुच मेरे हाथ नहीं आएगा। मुझे फौरन उस जगह पहुंचना होगा जहां से ये सिलेंडर ब्लास्ट होकर आ रहे हैं। सिलेंडर फटने से सामने वाली एक बिल्डिंग में लग गई जबरदस्त आग। अंदर आग, बाहर सिलेंडर, उफ भागो। जबड़े सख्ती के साथ बिछ गए थे इंस्पेक्टर चीता के। सर आप कहाँ जा रहे हैं सर? टाइगर को गिरफ्तार करने, जिंदा या मुर्दा? मगर सर सिलेंडरों के टुकड़े उड़कर तोप के गोलों की तरह आ रहे हैं। आ सर वो टाइगर उस बिल्डिंग से निकलकर उधर आग लगी इमारत के धुएं में भाग रहा है। इधर जमीन के नीचे हलचल हुई हलचल हुई और सिलेंडर फटने का रहस्य तो सिपाहियों की बातों से मेरी समझ में आ गया। इधर चीता भी घायल हो गया है। अब रह जाता हूँ मैं जिसे रोकना है टाइगर को। अरे Doga, हाँ आओ पकड़ो मुझे, खेलो अपनी जान पर। Doga का ध्यान केंद्रित हुआ, बेइंतहा चिल्लाई उस औरत पर, मेरा बच्चा मेरा बच्चा आग में फंस गया है। आग ने चारों ओर से घेर लिया इमारत को और उफ, बचो, मेरा बच्चा। और वह और वह शायद अंतिम सिलेंडर था जो ब्लास्ट हो रहा था। यह पल जहाँ उस औरत के लिए सुखद व रोमांचक एहसास के थे, वही Doga को आश्चर्यचकित कर देने वाले थे। टाइगर बच्चे को आग में से निकाल लाया है, मेरा बच्चा। Doga चीरता चला गया घने धुएँ की उस चादर को, मगर मैं उसे बचकर नहीं जाने दे सकता। टाइगर इस, इसी तरफ गया है। मगर यह क्या कर रहे हो तुम? फरिश्ते पर गोली तुम्हें मैं नहीं चलाने दूंगी जो मेरे बच्चे को, बच्चे की ज़िंदगी के लिए प्रचंड आग में कूद गया। यह ठीक कह रही है, टाइगर ने उस उस पल इस बच्चे को बचाया जब बचाया जबकि उसकी खुद की ज़िंदगी पर कानून की गोली का खतरा मंडरा रहा था। और Doga को टाइगर दिख गया। वह जिस ओर जा रहा है वहाँ पहुँचने के बाद मेरे लिए उसे थामना अब ज़्यादा मुश्किल नहीं होना चाहिए। Doga मेरे पीछे लग चुका है और टाइगर मुझ पर पत्थर गिरा रहा है। इन पत्थरों के कारण मैं कुछ देर से ही सही मगर उस तक पहुंचूंगा ज़रूर। और बस टाइगर, यहाँ से तुमने एक भी कदम और आगे बढ़ा तो पुलिस से बचकर भागने के उद्देश्य का तुम्हारे लिए कोई अर्थ नहीं रह जाएगा, क्योंकि आगे जो दरिया उसमें Magarmuch हैं। टाइगर अपनी खतरे में पड़ी जान को किसी और के लिए खतरे में डालने वाला इंसान अपराधी कैसे बन गया, मैं तुमसे ये जानना चाहता हूँ। Doga कानून मुझे एक ऐसे गुनाह के लिए फांसी पर लटका देना चाहता जो कि मैंने किया ही नहीं, और यह हो रहा सिर्फ एक आदमी के इशारे पर। आर्म्स एंड एम्यूनिशन बनाने वाली जिस कंपनी में मैं गार्ड था उसका संचालन चार पार्टनर्स के हाथ में था। क्या? सर, हमारा ही जूता कर्मचारी जूतों की खोखली तली में बुलेट्स चोरी करके ले जा रहा था। यस सर, और जब टाइगर ने इसे पकड़ा तो इसने टाइगर को दस हज़ार रिश्वत की ऑफर की। यह देखिए सर, इसे फ़ौरन पुलिस के हवाले करो। वेल डन टाइगर, हम तुम्हारी ईमानदारी और वफादारी से बहुत खुश हैं। आपका नमक खाता हूँ सर, नमक हरामी से पहले अपनी जान दे दूंगा। गुड। मगर मेरे चार मालिकों में से एक फैक्ट्री की आड़ में अपने गैर कानूनी और अवैध शस्त्रों का धंधा भी चला रहा था, जिसका पता न जाने कैसे क्राइम स्पेशल की रिपोर्टर मिस सुनैना को लग गया था और वो चुपचाप मेरे उस मालिक की गतिविधियों की रिपोर्ट और वीडियो फिल्म तैयार करने में लगी थी, जिसकी भनक मेरे उस मालिक को भी लग चुकी थी।
और तब एक दिन जब फैक्ट्री में छुट्टी का दिन था, पकड़ी गई वो। बहुत दिनों से तुम्हारी गतिविधियाँ नोट कर रहा था, अब तू अब तू ज़िंदा नहीं बच पाएगी। ओफ। किसी तरह से बच निकली सुनैना और मुझसे आ टकराई। मैं क्राइम स्पेशल के रिपोर्टर सुनैना हूँ। यह वीडियो कैसेट मेरे ऑफ़िस पहुँचा देना। इससे एक बहुत बड़े षड्यंत्र का भंडाफोड़ हो सकता है। तुम इतना कहकर वापस भागी सुनैना। मगर तभी पकड़ी गई, खच, ओ। मैं भी घबरा गया। पुलिस को फ़ोन करके कैसेट को सुरक्षित रखने चल पड़ा मैं। इस कैसेट से शायद उस, इसके हत्यारों का भी पता लग लग सकता है। मुझे देखकर दोनों बदमाश भाग निकले। मैं तड़पते हुए सुनैना के निकट पहुँचा, मगर वह बच न सकी। वहाँ से मैं सीधा घर पहुँचा। कैसेट को देखते वक्त मेरा खून खोल रहा था। एक ज़बरदस्त षड्यंत्र रचा जा रहा था महानगर के खिलाफ। मैं फ़िल्म अभी पूरी देख भी न पाया था कि पुलिस मेरे घर आ पहुँची। तूने सुनैना की हत्या जरूर हत्या के जुर्म में गिरफ़्तार किया जाता टाइगर। नहीं नहीं, मैंने खून नहीं किया। मगर घटनास्थल से पुलिस को वह चाकू मिल गया था जिस पर मेरी उंगलियों के निशान थे। मेरे बचने की कोई गुंजाइश नहीं थी। अदालत मुजरिम टाइगर को चौदह वर्ष की सज़ा की वर्ष की सज़ा का आदेश देती है। मैंने बीमारी का नाटक किया। आ, उस षड्यंत्र को सफल नहीं होने दूँगा मैं, कभी नहीं। योजना सफल रही, मुझे फ़ौरन अस्पताल ले जाया गया। उस गाड़ी से मुझे जेल ले जाना, ले जाया जाना था। वह कैसेट में पुलिस को सौंप कर अपने मालिक के साथ नमक हरामी नहीं कर सकता। लेकिन अगर इस षड्यंत्र का भंडा फोड़ना हो तो पूरे बम्बई महानगर में तराई तराई मच जाएगी। और पुलिस से बचने के लिए एक इमारत में प्रवेश करके मैं वहाँ से गोलियाँ चलाने लगा। उस गोला, गोलाबारी में ट्रक में भरे सिलेंडरों में ब्लास्ट हो गया। वहाँ से अक्सर अवसर मिलते मैं एक सिपाही की गन छीन कर भाग खड़ा हुआ। आ। और उसके बाद क्या हुआ यह तो तुम्हें पता ही है। मगर वह कैसेट तो तुम्हारी बेगुनाही का सबूत बन सकती है। कहाँ है वो कैसेट? माफ़ करना Doga, अगर वह कैसेट मैंने तुम्हें या पुलिस को दे दी तो मेरे मालिक पर जो खतरा मंडराएगा वह मेरी वजह से मंडराएगा और मैं नमक हरामी से पहले अपनी जान दे दूँगा। टाइगर उफ, यह क्या किया तुमने? देश से गद्दारी करने वाले अपने मालिक से तुम्हारी वफादारी देश को महँगी पड़ सकती है। सब दरिया के पानी में केवल टाइगर के गिरने से ही हलचल नहीं मची थी, इसे उसे बचाना होगा। जब सीने में आग हो तो Magarmuch भी उस ताप में झुलस जाते हैं। बड़ी तेज़ी के साथ झपटे थे वे दोनों Magarmuch टाइगर पर। आ, नहीं, मुझे अपनी ज, अभी ज़रूरत है इन बाजुओं और टांगों की। आ, गरज कर आई वे गोलियाँ और समा गई उन दोनों मगरमच्छों की खोपड़ियों में।
ये दोनों गोलियाँ Doga ने मेरी रक्षा के लिए क्यों चलाई? वह तो अपराधियों का दुश्मन है। मूर्छा हावी होने लगी थी टाइगर पर, क्योंकि बेहद घायल कर दिया था मगरमच्छों ने उसे। मगरमच्छों को टाइगर तक पहुँचने से रोकने के लिए फिलहाल मेरे पास यही साधन है, मगर पानी के तेज लहरों में पता नहीं कहाँ खो गया है टाइगर। शायद कोई मगरमच्छ उसे पानी के अंदर खींच ले गया है। और Doga जैसे ही उतरा उस पहाड़ी से। इंस्पेक्टर चीता, Doga ये भी जरूर टाइगर का पीछा करता हुआ यहाँ पहुँचा होगा। कुछ ही देर में इंस्पेक्टर चीता दरिया के किनारे पर मौजूद था। दरिया में मौजूद मगरमच्छों से बच पाना सचमुच असंभव है। ऐसी कमीज टाइगर ने पहन रखी थी सर, यह देखिए। इंस्पेक्टर चीता, अगर टाइगर की खोज में आए हो तो वापस लौट जाओ, क्योंकि टाइगर ने मगरमच्छों से भरे दरिया में छलांग लगा दी है। तेजी से पहाड़ी ढलान पर फिसलता चला गया Doga. कुदरत ने टाइगर को उसके जुर्म की भयानक सजा दी है। और फिर पुलिस हेडक्वार्टर पहुंचते ही चौंक पड़ा इंस्पेक्टर चीता। मोनिका, भैया, वो तो यही है इंस्पेक्टर चीता। मोनिका, यह सब क्या है? हम लोग यहाँ Doga की गिरफ्तारी की मांग को लेकर धरने पर बैठे हैं। आज तो मैंने Doga को गिरफ्तार कर, कर ही लिया था, मगर उसकी किस्मत ने इस बार भी उसी, उसी का साथ दिया। मगर यह क्या तरीका, हम लोग हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठे हैं। यह सच है कि अभी तक Doga अपने भाग्य से बचता रहा बचता रहा, मगर जिस दिन हमारा दांव लग गया Doga कानून की गिरफ्त में होगा। हम ये सब नहीं जानते, हमें Doga की गिरफ्तारी चाहिए, वरना तब तक हमारा तब तक हमारा अभियान जारी रहेगा। वो कमिश्नर साहब, सर, इंस्पेक्टर चीता, माय सन, अब तुम मेरे चार्ज में नहीं रहे, इसलिए सैल्यूट नए कमिश्नर साहब को ही देना। ये आप क्या कह रहे हैं सर? माय सन, हम Doga को नहीं पकड़ सके, इसलिए हमारा ट्रांसफ़र कर दिया गया है। और नहीं। पूरी श्रद्धा के साथ भर भराई आंखों को छिपाने के लिए तेज कदमों के साथ आगे बढ़ते चले गए कमिश्नर त्रिपाठी। पूरी श्रद्धा के साथ कमिश्नर साहब के पाँव में झुक गया इंस्पेक्टर चीता। आप जा रहे हैं सर, आप तो हमेशा मेरे मार्गदर्शक रहे हैं, आपके बिना मैं यह दायित्व कैसे निभा सकूंगा। मेरा आशीर्वाद ठीक वैसे ही तुम्हारे साथ रहेगा इंस्पेक्टर चीता, जैसे एक पिता का हाथ अपने पुत्र के सिर पर रहता है। Good luck my son. भर भराई आंखों को छुपाने के लिए तेज कदमों के साथ आगे बढ़ते चले गए कमिश्नर त्रिपाठी। What nonsense, आपके ट्रांसफ़र का कारण Doga सर। आज मैं शपथ लेता हूं कि Doga को पकड़ने के लिए रात दिन एक कर दूंगा। तब inspector Cheeta reporting sir, tiger कहाँ है? सर, हालांकि टाइगर का चार्ज मेरे पास नहीं था, मगर फिर भी मैंने उसे घेरने और पकड़ने की पूरी कोशिश की थी, मगर वह मुझसे बच निकलने में कामयाब कामयाब होकर दरिया में मगरमच्छों का शिकार बन गया।
What do you mean to to say किस कि what do you mean to say की चार्ज नहीं था? Doga का चार्ज कब से तुम्हारे पास? कहाँ Doga? आज तक क्यों नहीं पकड़ा गया Doga? छूटे सांड की तरह घूमता रहना देने के लिए कितनी पगार लेते हो तुम Doga से? सर, आप मुझ पर एक बेहुदा इल्ज़ाम लगा रहे हैं। और शायद तुम्हें बताने की ज़रूरत है कि टाइगर नाम का शख्स कितना खतरनाक है। Mind your language inspector Cheeta, तुम इस समय कमिश्नर के सामने खड़े हो। I am sorry sir. मैं जानता हूँ सर, और मैं उसे गिरफ्तार नहीं कर सका, इसके लिए मैं मुझे इसके लिए मुझे सख्त अफसोस है। क्या उसकी लाश मिल गई है? नहीं सर, केवल उसकी फटी कमीज का टुकड़ा मिला है। जिसे देखकर तुमने अनुमान लगा लिया कि टाइगर मारा गया है। है नहीं इंस्पेक्टर चीता, उस नदी को खंगाल डालो। नदी के आसपास की बस्तियों को चेक करो, उसकी मौत का पक्का प्रमाण चाहिए मुझे। वो सीनियर्स के सामने हाथ पीठ के पीछे बांध कर खड़े होते हैं। नो you can go. तुम भूल रहे हो कमिश्नर के ऑफिस में आने के बाद और ऑफिस छोड़ने से पहले सैल्यूट किया जाता है। Sorry sir. ठहरो, एक बार Doga को गिरफ्तार करके तुम्हारे सामने खड़ा कर दूंगा कमिश्नर, और उसके बाद अगर मेरी अपील पर मेरा ट्रांसफ़र यहाँ से हुआ तो अपना रिज़ाइन तुम्हें मैं खुद दूंगा। मेरी अपील पर मेरा ट्रांसफ़र यहाँ से न हुआ तो अपना रिज़ाइन तुम्हें मैं खुद दूंगा। उसी रात टाइगर के सील कर दिए गए फ्लैट के अंदर प्रवेश कर रहा था Doga. टाइगर के कहानुसार यह फिल्म अभी पूरी नहीं देख पाता कि उसके पहले पुलिस ने आकर उसे गिरफ्तार कर लिया। इसका मतलब है कैसेट अभी टाइगर के घर में ही कहीं होनी चाहिए। इसी पल उछल पड़ा Doga. प्लास्टिक के जलने की गंध कैसी आ रही है? और फिर टॉयलेट का दरवाज़ा खुलते ही उसके चेहरे से टकराया वह शक्तिशाली घूंसा। उफ! दोनों ही सूरतें एक दूसरे को देखकर बेहिनता चौंक पड़ी। टाइगर, तुम बच गए। हाँ Doga, उस षड्यंत्र को विफल किए बिना मैं कैसे मर जाता? मौत से जमकर संघर्ष किया मैंने। और मुझे लगता है कि यहाँ तुम वही कैसेट जला रहे हो। नहीं, हाँ, क्योंकि मालिक के खिलाफ सबूत को मैं नष्ट कर देना चाहता था, जिसकी तलाश में शायद तुम भी यहाँ आए हो। उफ उफ, कैसेट जलाकर राख होने से पहले मैं उसे तुम्हें छूने नहीं दूंगा Doga. और ऐसा होने में बस अब कुछ ही पल और बाकी हैं। माफ़ करना Doga, ये वार तुम पर मैंने नहीं, मेरी वफादारी और मालिक के नमक ने करवाया है। तुम जैसा वफादार मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा टाइगर। अब तुम चाहो तो कैसेट की राख उठा सकते हो, कोई फ़ायदा नहीं। मगर तुम अभी भी यहाँ क्यों खड़े हो? क्या तुम्हें मेरा खौफ नहीं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। मैं उस मिशन को बर्बाद कर देना चाहता हूँ जिसका निर्देशक मेरा मालिक है, और मैंने अपने मालिक के नमक का हक तो अदा कर दिया, लेकिन अब मुझे बम्बई की निर्दोष जनता को बचाकर अपनी देशभक्ति का सबूत देना है।
इंस्पेक्टर चीता की निगाहें उस समय धसी हुई थी उस फ़ाइल पर। सुनैना हत्याकांड की फ़ाइल टाइगर की फरारी के बाद अब मेरे सामने है। इस फ़ाइल के मुताबिक फैक्ट्री में छुट्टी का दिन और सन्नाटा होने के कारण टाइगर की सुनैना पर नीयत खराब हो गई है और अपने बचाव के लिए सुनैना द्वारा हाथापाई के मदद टाइगर के हाथों उसका खून हो गया। जबकि फैक्ट्री कर्मचारियों के बयानों के मुताबिक टाइगर एक बहुत ईमानदार, वफादार, सुलझा हुआ इंसान था, जो ऐसी घटिया व नीच हरकत कभी नहीं कर सकता था। इस फ़ाइल में ज़िक्र कहीं नहीं है कि छुट्टी वाले दिन क्राइम स्पेशल के रिपोर्टर वहाँ क्या करने गई थी। कंपनी के डेली रजिस्टर में हर आने जाने वालों की हर तरह उसके नाम की एंट्री क्यों नहीं हुई? ज़रूर कोई ऐसा रहस्य जिसका पता लगाने वह छिपकर वहाँ गई थी। अब इन प्रश्नों के उत्तर मैं खुद ढूंढूँगा। Doga यह है पवई झील और जिसके फिल्ट्रेशन प्लांट का नक्शा पवई से पूरी बम्बई को पानी की सप्लाई होती है। जरा सोचो कि क्या होगा जब वाटर वर्क्स के इस पूरे फिल्ट्रेशन प्लांट को बमों से ध्वस्त कर दिया जाए। पूरा बम्बई प्यास से त्राहि त्राहि कर उठेगा। उनका यही उद्देश्य है Doga. अपने मालिक के आतंकवाद के इस, इस उद्देश्य को मैं हरगिज सफल नहीं होने दूँगा। अब से ठीक डेढ़ घंटे बाद पवई झील बर्बाद कर दी जाएगी। अरे बिना पर्ची दिए चला गया। बम्बई बर्बाद दुश्मन और उनके इरादे होंगे टाइगर। हमारे पास समय बहुत कम है Doga, कार तेज चलाओ। आज कोई चेक पोस्ट उस कार का रास्ता नहीं रोक सकता था। Doga, हमारी इस हरकत के बाद पुलिस हमारे पीछे ज़रूर लगेगी। हाँ, लेकिन तुम फिक्र मत करो। इस समय कार का स्टीयरिंग Doga के हाथ में है। कार में Doga है। कंट्रोल रूम को खबर करो भेजो, क्योंकि हमारे पास इस समय उसका पीछा करने का कोई साधन नहीं है। Hello control room. Inspector Cheetah, अगर सभी मुजरिम अपने चेहरों पर नकाब ओढ़कर जुर्म करने लगे तो इसका मतलब कि पुलिस कभी उन्हें पकड़ नहीं पाएगी। इंस्पेक्टर चीता रिप्ले सुन ओवर एक्सक्यूज मी। इधर चीता उस समय उलझा हुआ था उस महिला संगठन से जिसका नेतृत्व कर रही थी खुद मोनिका। समझने की कोशिश करो मोनिका, Doga को पकड़ने में आने वाली सबसे बड़ी समस्या उसकी पहचान की है। उछल पड़ा था इंस्पेक्टर चीता कंट्रोल रूम से प्रसारित हुए उस मैसेज को सुनकर। क्या Doga पवई के रास्ते पर ज़्यादा देखा गया हो? पलटा इंस्पेक्टर चीता, Doga का पता चल गया, मैं Doga को गिरफ़्तार करने जा रहा हूँ। तब Doga को इंस्पेक्टर चीता आज भी गिरफ़्तार नहीं कर पाएगा, मगर हम उसे पकड़ कर दिखाएँगे। आज ये कोशिश करके भी देखी जाए। Doga की कार ने तूफ़ान की भांति वाटर वर्क्स में प्रवेश किया। आज यहाँ काम करने वाले सभी कर्मचारी वेतन वृद्धि की मांग को लेकर राजभवन तक जुलूस निकाल रहे हैं, इसलिए यहाँ कोई दिखाई नहीं पड़ रहा। और अगर कोई इक्का दुक्का कर्मचारी अंदर रहा भी होगा तो उसे आतंकवादियों ने अब तक होश लायक छोड़ा नहीं होगा। Doga की निगाहें देख चुकी थी उस खतरे को। बूम। ओ।
अच्छी मोटरसाइकिल चलाता है। आ वेरी गुड Doga, वंडरफुल। तभी क्या हुआ Doga? कार को पीछे से जबर, जबरन रोका गया है। टाइगर सिर नीचे झुका, उफ। छनाक उस मशीन ने जकड़ लिया कार को। वाटर वर्कर्स में इस समय एक परिंदे का प्रवेश भी वर्जित है। कार को ज़बरदस्त शक्ति लगाकर पीछे खींचा जा रहा है। टाइगर मेरा जंप कहते ही कूद पड़ना क्योंकि मैं कार को बैक गियर में डाल रहा हूँ। Click, jump. ज़बरदस्त शक्ति से पीछे की ओर खींचकर कार जा टकराई क्लैंप्स मशीन से। मार्वल्स मैंने तुम्हें इस मिशन में अपने साथ रखकर कोई भूल नहीं की Doga. बड़ाम। स्प्रिंग की मानिंद हवा में उछला Doga का जिस्म और धाड़। चारों ओर शांति छा गई। टाइगर लगता है वाटर वर्कर्स में और आतंकवादी नहीं है, क्योंकि बम फटने में अब अब कुल आधा घंटा रह गया है। क्या आधे घंटे में हम वो सभी बम ढूंढ लेंगे जो इस झील के इस झील को बर्बाद करने के लिए लगाए गए हैं? पर्वत झील हमारे सामने, मगर अब ये कैसे पता चले कि आतंकवादियों ने बम कहाँ लगाए हैं? छपाक। Doga मैं जलाशय में बम ढूँढने जाता हूँ और तुम बमों की खोज प्लांट में करो। हमारे पास समय कम है। इस कम समय में जिस सिर्फ़ एक तरीका रह जाता बमों को ढूँढने का, Doga के हाथ में नज़र आने लगी उसकी सीटी, जिसकी अल्ट्रासोनिक साउंड सुनती है केवल कुत्तों को। इस समय बमों को ढूँढने के काम में मैं अपने कुत्तों मित्रों, कुत्ता मित्रों से मदद ले सकता हूँ। उफ उफ उफ। गुर बहुत सूंघो ये बारूद की गंध मेरे कुत्ता मित्रों। जाओ पूरे फिल्ट्रेशन प्लांट में फैल जाओ और जहाँ कहीं से भी बारूद की गंध मिले आकर फ़ौरन मुझे बताओ, उसे छेड़ना नहीं। Doga खुद चढ़ गया टंकी पर। कुत्ते टिड्डी दल की तरह फैल गए थे पूरे फिल्ट्रेशन प्लांट में। कुत्ते इस वाटर स्टोरेज टावर पर नहीं चढ़ सकते, यहाँ बम की खोज मुझे खुद ही करनी होगी। और उस वक्त चौंक पड़ा Doga जब मुझे इस टंकी पर बम मिलने की पूरी उम्मीद थी, किंतु इस बम को डिफ्यूज नहीं किया जा सकता, यह फटकर ही रहेगा। और मेरे उस कुत्ता मित्र को भी किसी बम का पता चल गया, उफ। और टाइगर के मुताबिक इसके फटने में कुल दस मिनट रह गए हैं। Doga को अपनी नसों में अनोखा तनाव महसूस होने लगा। इधर बेचैनी की मुद्रा में टाइगर झील से बाहर निकला ही था कि hands up Tiger, you are under arrest. Inspector Cheeta, तुम यहाँ कैसे पहुँचे? कानून के हाथ बहुत लंबे होते टाइगर Doga कहाँ? टाइगर बताता चला गया इंस्पेक्टर चीता को उन बमों के बारे में। इधर जैसे Doga नीचे उतरा कि अरे, उछल पड़ा Doga उस सूरत को देखकर। मोनिका, Doga आज तुम फरार होने की चेष्टा मत करना, कानून की गिरफ्त से पहले हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। कानून के हत्थे न सही, मगर आखिर तुम हमारे हत्थे चढ़ी गए Doga.
यह पता लगे तब भी नहीं कि इस पूरे फिल्टर्स प्लांट में आतंकवादियों ने जगह जगह पर, पर, पर बम बिछा दिए हैं, जिनमें से अभी मैं एक ही ढूंढ पाया हूँ। बम फटने में कुल आठ मिनट बचे हैं। और जैसे बिच्छू देख लिया और Doga को जकड़ने वाली महिलाओं ने, भागो ये फटने वाला है बम, रुको ठहरो, ये Doga की चाल है। चिंगारियाँ नजर आने लगी थी Doga आने लगी थी मोनिका की आंखों में। Doga मैं तुम्हें अपने जीते जी नहीं जाने दूंगी, तुम्हारे कारण मेरे भैया को कितना अपमान सहना पड़ रहा है। सबने समझने की कोशिश करो मोनिका, इस समय बातों का नहीं। उफ, अगर तुम खुद को कानून के हवाले करने का वचन दो तभी मैं तुम्हें छोड़ूंगी। उफ, बेवकूफ़ लड़के, इस समय मुझे कई बमों को ढूंढना है। गुर बहुत चला मुझे बहुत चलो मुझे बताओ वे बम कहाँ हैं। और फिर pump house, hydration tank, sand filter और क्लोरिनेशन प्लांट से Doga ने ढूंढ निकाले चारों बम। उफ, इनके फटने में केवल तीन मिनट बचे हैं। इन्हें झील के तल तक तल तक ले जाना होगा ताकि बम फटने से नुकसान कम कम से कम हो। मजबूत दीवार बनकर आ खड़ा हुआ इंस्पेक्टर चीता। रुक जाओ Doga. इंस्पेक्टर चीता, मुझे रोकने की कोशिश मत करना, बम फूटने में बम फटने में सिर्फ डेढ़ मिनट बचा है। अगर इन बमों को झील की तलहटी तक नहीं ले जाया गया तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। तुम सब इस जगह से दूर चले जाओ। किंग करते हुए मूड से खड़े रह गए सब। और सबके देखते देखते Doga पोई झील में समा गया। छपाक। डेढ़ मिनट बाद सबकी आंखों ने देखा पानी की उन उछालों को, बम फट गए, मगर Doga बाहर नहीं निकला। विशाल झील के दूसरे किनारे पर हुई हलचल और उफ, शुक्र आतंकवादियों के मनसूबों को ढहाने में मैं सफल रहा, मगर इसका श्रेय टाइगर को जाता है। और टाइगर के उस टाइगर के उस गद्दार मालिक का पता भी एक न एक दिन अपने तरीके से चला ही लूँगा। फिलहाल तो मुझे वापस जिम पहुँचना है। समाप्त दोस्तों, अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना।